Education by RD YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज और एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आप लोगों के सामने आया हूँ और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Assam police की ए बी और यू बी की रिक्रूटमेंट के बारे में। तो बहुत सारे लोगों ने ऐसे ही कमेंट किया है और मुझे पता चला है बहुत सारे लोगों ने ऐसे बोला है कि उन लोगों का रिक्रूटमेंट अगर दोबारा से री होता है तो वो लोग हाईकोर्ट में केस करेंगे। और बहुत सारे लोगों ने ये सोचा है कि हम लोगों का रिक्रूटमेंट अगर नहीं होगा तो हम हाई कोर्ट में केस करेंगे। तो हाई कोर्ट में केस करने के बाद क्या होगा, इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे और क्या हो सकता है हमारा आने वाले फ्यूचर, उसके बारे में हम जानेंगे। आप सभी को पता है, आप सभी सभी ने 2018 में इस रिक्रूटमेंट का एडवर्टाइज आया था, तो आप सभी ने 2018 में अप्लाई किया था। तो उसके बाद रिक्रूटमेंट आज होगा, कल होगा, एक साल के अंदर होगा, छः महीने के अंदर होगा, ऐसा करते करते आप लोगों ने तीन साल वेट किया और आप लोगों ने तीन साल भर प्रैक्टिस करते रहे करते रहे। रिक्रूटमेंट आज कल होगा होगा ऐसे बोल के 2020 में रिक्रूटमेंट स्टार्ट हुआ। 2020 में रिक्रूटमेंट स्टार्ट होने के बाद कुछ प्रॉब्लम आया और इस प्रॉब्लम के लिए रिक्रूटमेंट बंद हो गया। आप सभी ने तीन साल की प्रैक्टिस की, उसके बाद रिक्रूटमेंट बंद हो गया, लेकिन आप सभी का जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत बढ़िया है। आप सभी रिक्रूटमेंट फिर से दे सकते हो। अगर फिर से रिक्रूटमेंट होगा तो आप लोगों को सबने प्रैक्टिस करके रखा है, आप लोग प्रैक्टिस करते हैं, आप लोग फिर से पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आप लोग फिर से इसमें पास हो सकते हैं। लेकिन आप लोगों ने हाईकोर्ट में केस कर दिया तो हाईकोर्ट में केस चलता रहेगा चलता रहेगा, तीन चार साल जाएगा, उसके बाद कब हाईकोर्ट में सुनानी कब होगा वो तीन चार साल पाँच साल लग जाएगा। और तीन चार साल पाँच साल में आप ऐसे ही रहते रहते बुढ़े हो जाओगे। और जिन लोगों का एज का ज़्यादा हो गए उन लोगों का तो तीन चार साल में ख़त्म हो जाएगा टाइम। और आप सभी भी इसके बारे में इतना प्रैक्टिस कर नहीं पाओगे तो आप लोगों का क्या होगा भविष्य, वो तो आप लोगों को पता है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हाई कोर्ट में केस करना नहीं है। अगर हाई कोर्ट में केस करेंगे तो और किसी का ज़िंदगी खराब हो सकता है, इसलिए आप लोग कृपा करके हाईकोर्ट में केस ना करें। और हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जो लोग पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि उन लोगों को भी पता होना चाहिए इसके बारे में। Thank you.